डॉक्टर मुली मुनोर जोशी जी, पार्टी के अन्य सभी प्रदाधिकारी, सभी सम्मानित साथी कारकरतागान, देवी और सज्जरों. भारतिय जनता पार्टी के केंद्रिय कारले के विस्थार की देश भर के भारतिय जनता पार्टी के कारकरताओं को बहुत-बहुत बधाई दोजार अठरा में जब मैं कारले का लोकारप्ण करने के लिए आया था तो कहा था कि इस कारले की आत्मा हमारा कार करता है आज जब हम इस कारले का विस्थार कर रहे हैं तो ये भी केवल एक भवन का विस्थार नहीं है बल्कि ये प्रतेग भाजपा कारकरता के सपनों का विस्थार है भाजपा के सेवा के संगल्प का विस्थार है मैं पार्टी के उन कोटी कोटी कायर करता हूँ के चरणों में परनाम करता हूँ मैं पार्टी के सभी संस्थापक सदस्यों को भी सर जुका करके नमन करता हूँ साथिवा आज से कुछ दिन बाद हमारी पार्टी अपना चमाली स्वास थापना जिवस मनाएगी यात्रा एक अनथक और अनवरत यात्रा है ये यात्रा परिश्रम की पराकाष्ठा की यात्रा है ये यात्रा समर्पन और संकल्पों की सिखर की यात्रा है यह यात्रा विचार और विचार धारा के विस्तार की यात्रा है और यह यात्रा यह विस्तार अपने आप में बहुत ही प्रिणादाई है आपको याद होगा भारतिये जनसंग ने दिल्ली के अजमेरी गेट के पास एक छोटे से आपिस से अपनी यात्रा शुरू की थी उस समय हम देश के लिए बहुत बड़े सपने देखने वाले छोटी सी कार्टी थे सपने बड़े थे दल छोटा था 1980 में जब भाज़पा का जन्म हुआ तब कुछ समय के लिए दस राजेंदर पुषाद मार्क पार्टी का अफिस बन गया था और उसी जगा पे पहले अपने नाना जी देशमुक रहते थे बहुत से कार्यकरताओं को ग्याराशो का रोल पार्टी अफिस के रुप में याद होगा इसके भी काफी समय बाद पार्टी अफिस दिंदाल उपाज़दे मार्क पर सिप्ट हुआ एक तरह से हमारी पार्टी की प्रगती का प्रतीक है इस दोरां कितने ही उतार चड़ावाए है हम तो बोतल है जिसने इमर्जंसी के दोरां लोग तंत्र की रक्षा के लिए खुद अपने दल को ही देश हित में आहुद करने पर हमने हिम्मत के साथ का दबुक्षा फिर सन्द 84 में जो हुआ देश कभी भी उस काले पुरुष्ट को भूल नहीं सकती है और उसके बाद जो चुना हुआ कॉंग्रेस को हैतिहासिक बहुमत मिला था भावनाओं से भरा हुआ वो माहोल एक इमोशनली चार्ड एक्पोस्टियर और उस आंधी में हम भी लगभग पुरी तरह से खत्प हो गए थे लेकिन हम हताश नहीं हुए हम निराश नहीं हुए हम ने किसी और में दोस्ट जुनने की कोशिश नहीं की आरोप प्रति आरोप के चक्कर में हम नहीं पड़े हम चले गए फिर एक बाद जनता जनार्दन के बीश हमने जमीन पे काम किया हमने अपने संगठन को मजबूत किया और तब जाकर आज हम यहां पहुँचे हैं दो लोग सभा सीटों के साथ शुरूवार सफर 2019 में 303 सीटों तक पहुँच गया आज कई राज्यों में हमें 50 प्रतिशत से जादा वोट मिलते हैं आज उत्तर से दक्षिन तक पस्चिम से पूरब तक भाजपां एक मात्र पैन इंडिया पार्टी है परिवार के कब्जे वाली पार्टियां फैमिली रन पार्टियों के बीच भाजपां ऐसा राजनितिक दल है जो युवाओं को आगे आने के लिए बहुत आउसर देता है आज भारत की माताओं बहनों बेटियों का अशिरवात जिस पार्टी के साथ है उस पार्टी का नाम है भार्टीय जुनिता पार्शियों और साथ यो आज भाजपा केवल विश्वकी सबसे बड़ी पार्टी नहीं है बलकि भाजपा भारत के सबसे फुचरिस्टिक पार्टी है हमारा एक ही लक्ष्य है भविश्य के आधुनिक और विक्सित भारत का निर्मान करना और इसलिए हमें खुद अपने लिए भी भविश्य के लक्ष निर्धारी करने ही होंगे इसके लिए हमारे पास आधुनिक सोज भी होनी चाहिए आधुनिक संसाधन भी होने चाहिए हमें भाजपा को एक ऐसी संस्ता के रुपे विक्सित करना है जिसके पास अगले दस साल, बिस साल, पचास साल के लक्ष निर्धारी था है इसके लिए तीन बाते हर करतक में निष्ट कार करता हर भाजपा सदस्य के स्वभाव में होना समय की मान है, देश की जरूरत है और तीन बाते क्या है? एक है अध्यान दूसरा है आधुरिक्ता और तीसरा है बीश्व भर से अच्छी बातों को आत्मसाथ करने की शक्ती हम आप जानते हैं कि पंडित दिल्दियाल जी जहां कहीं जाते थे किताबें उनके साथ रहती थी वो प्रवास में भी पढ़ते लिखते रहते थे उनकी रचनाएं, उनके अध्यान और बौतिक विस्थार की गवाः डक्तर शामा प्रसाद मुखर जी के अपने घर में तो हजारों किताबे थी भाजपा कारले के नई बिल्डिंग पार्टी की उस परंपरा का एक केंद्र बनेगी और बननी चाहिए यहां अध्यायन की व्यवस्ता भी है आधुनिक्ता भी है और विश्व भर का अनुभो प्रात्त करने की आकांच्छा भी है मुझे विश्वास है भाजपा का ये आधुनिकारल है निरंतर इन सप्नों के लिए इन संकल्पों के लिए इस अदम में इच्छा और उमंग के लिए अभीरत प्रेड़ना का स्रोत बनेगा साथियों हम भाजपा कार करताओं के लिए एक गर्व की बात है कि हम सब जिस दल में काम कर रहे हैं जिस दल के आचार संस्कार और विचार ने हमें गड़ा है उस दल की और उसके कार करताओं की आज विश्व भर में चर्चा हो रही है आज बीजेपी की पहचान दुनिया के सबसे महत्वपुन राजनितिक दल के तौर पर होने लगी है आज भाजपा की दुनिया दुनिया की उन एत्यासिक पार्टियों से होने लगी है जिनोंने अपने शासनकाल में अपने देश का भाग की बदल दिया था ये समय बीते चार-पांच दसकों में भाजपा कारकरताओं के त्याग और तपस्या की बज़़ से आया है ये समय भाजपा सरकार के विकास के कारियों की बज़़ से आया है बी जे पी वो दल है जो भारत के महत्व को भारत के सामर्त को ससक्त करने के एक ही संकल्ब को लेकर के चल रहा है हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र को लेकर के आगे बढ़ रहे हैं और मुझे ये देखकर खुशी होती है कि दुनिया के कई सारे से नेता वो हमारी भासा जब परिचित नहीं है लेकिन फिर भी वो ये सबका साथ, सबका विकास, मंत्र दोहराने का प्रयास करते हैं वो अपनी भाशा में उसका अनुबाद भी करते हैं साथियों, आज हमारा नौर्थीस, सबका साथ, सबका विकास के मंत्र का बहत्री नुदारण है नौर्टीस के आबादी में बहुत विवितता है वह अलग अलग समुधायों के लोग है आदिवासिक और विधायी समुधाय के लोग बहुत आयत है इक्षेत्र के लोग भाजपाप और अभूत प्रविश्वात दिखा रहे हैं आज नौर्टीस में भाजपा के चार मुख्यमंत्री हैं दो अन्डे राज्यों में हमारे गठबंदर के सरकारे हैं इस सफलता का बड़ा स्थे भाजपा के कारकरताओं को ही जाता है भाजपा कारकरताओं के इसी परिशन की वज़े से आज दक्षिन भारत में भी दूर दूर तक पार्टी का विस्तार हो रहा है करनाटका में भाजपा इतने वर्सों से मजबूत स्थिती में है आज भी हम नंबर एक पार्टी हैं करनाटका में तेलंगना में भी लोगों का एक मात्र भरोसा एक मात्र भरोसा सिर्फ और सिर्फ भाजपा है आंद्र पुदेश में लोगों का भाजपा पर विश्वास दिनों दिन बढ़ता चला जा रहा है तामिल नाडु और केरोला में भाजपा हर जीले में हर बूत पर दिनों दिन मजबूत हो रही है एक भारत सेष्ट भारत की भावना के साथ हो रहा भाजपा का इविस्थार हमें सीटों के मामले में और बोडशेर के मामले में सभलता की नई उचाईयों पर ले जाएगा लेकिन साथ्यों मैं एक बात और भी कहना चाहता हूँ भाजपा को केवल उसकी प्रेजन्स और प्रभाव से नहीं समझा जा सकता है भाजपा को जानने के लिए उसके स्वभाव को भी समझना जरूरी है और भाजपा का स्वभाव है नूतन्ता आधुनिक्ता नूतन्ता हमारी निष्ठा है और आधुनिक्ता हमारी अवधारणा है इसलिए बीजेपी के बल चुनाव लड़ने और जीतने के सिमित नहीं है बीजेपी एक व्यवस्ता है बीजेपी एक विचार है बीजेपी एक संगठन है बीजेपी एक अंदोलर है बीजेपी विकास की भी प्रेणा शक्ति है और बीजेपी बडलाव की भी प्राण शक्ति है बीजेपी ने सियासत की सोच को बड़ला है और समावेश के नए मानकों को जन्म दिया है और इसका एक उदारा है भाजपा का सदस्टा अभ्यान और इसके माध्यम से पार्टी का विस्तार एक समय था जब हम राज्यों में राज्यस्तर की कमिटी बन जाए तो हम सोच रहे थे कि चलिये उस राज्य में जंडा गाड़ दिया फिर थोड़ा समय और पीता कारकरताओं ने परिश्रम किया फिर हम हिसाब लगाने लगे कि पिर कितने जिले हैं जा कमिटी बनी है कितने जिलों में कमिटी बाकी है कब पूरा करेंगे फिर हम एक कदम आगे चल फिर हम सोच रहे जगे चलो जीले तो होगे तो ताओ भई कितने तहसिल में कमिटिया बनी है कितने ब्लॉक लेबल पर कमिटिया बनी है फिर शक्ति के अंदर आया फिर बूठ पर फोकस हुआ और आज आज हम पन्ना प्रमुक तक पहुँच गएगा। पार्टी हैं जिसने पार्टी की व्यवस्ता में संविधानी गुरुप से महिलाओं के लिए पद की व्यवस्ता की हैं संविधान के तहर। भाज़पाप पहली ऐसी पार्टी है जो अपने कार्करताओं को नए अवसर देने इल के लिए निरंतर तत्पर रहती है हमने पार्टी की समितियों में कमिटियों में हर बार पचीस प्रतीशत नए लोगों को लाने की व्यवस्ता शुरू किये है हम कार्करताओं की इसी तांकत से सत्ता के सीखर तक पहुँचे है लेकिन हम भले ही सत्ता के सीखर पर पहुँचे हो लेकिन हमारे पाओं आज भी उतने ही जमीन पर हैं जितने 1980 में हुआ करते थे भाजपा में ऐसे कार्करताओं की बहुत बड़ी फोज है जो कस्ट उठाकर परेशानी जेल कर करतव्य भावना से लगातार देश सेवा में जुटे रहते हैं हम जहां भी काम करते हैं सामुहिकता की भावना से काम करते हैं टीम वर्ग के साथ काम करते हैं भाजपा वो पार्टी हैं जिसमें मुक्त चिंतन होता है नए विचार स्रिजित होते हैं नए विचारों का सम्मान होता है चिंतन और अध्यन करने वाले एक बहुत बड़ा वर्ग हमारे भाजपा परिवार का विशाल, विस्तार है, हिस्सा है बट व्रुक्ष की भाती है भाजपा वो पार्टी हैं जिसमें समाज के अलग-अलग वर्गों को प्रतिनी दित्व देने के लिए प्रभावी और क्रियाशिल मोर्चे और कमीटियां है भाजपा में हर मोर्चा अपनी सामाजिक भुमिका में सक्रिय भी होता है, प्रभाव शाली भी होता है साथियो भाजपा की एक और विशता है कि हमारी पार्टी समाज के साथ जुड़कर के काम करती है भाजपा में समाज की सेवा के माद्धम से कारकरताओं को घड़ा जाता है जैसे कि आपने देखा हो जा आजकल भाजपा साउसद अपने एक शेत्र में खेल प्रतियोगीताएं करा रहा है इनके आयोजन में बड़ी जिम्मेदारी भाजपा के वहां के स्थानी कारकरताओं निभा रहे है इसमें देश के लाखों युवाओं को भाग लेने का मोका मिल रहा है हजारों युवाओं को पदक मिल रहे हैं उनके लिए आगे बढ़ने के रास्ते खुल रहे हैं और हमें भी छेत्र की सामर्थ का परिचे होता है इसी तरह कहीं कोई प्राकृतिक आपड़ा हो समाज के सामने कहीं कोई चुलोती आए या फिर रक्तदान जैसे समाज सिवा से जुड़ा अभियान हो भाजपा के कारकरताओं सबसे पहले पहुंचते हैं और सबसे आखरी तक मोर्चे पर डटे रहते हैं अभी अध्यक जी बता रहे थे कोरोना के दोरान हमारी पार्टी के लोगों ने कैसे घर घर जाकर मुप्त राशन और रिलाज पहुंचाने में मदद की और तब तो पता नहीं था कि जाएंगे तो क्या लेके आएंगे अगर बीमारी घर में लाए तो जिन्दी की खत्रे में पढ़ जाती थी भाजपा और भाजपा कारकरताओं का समाज के साथ जो भावात्मक समंध है वो आपको किसी और राजनितिक दल में नजर आएगा के नहीं आएगा यह मैं कह नहीं सकता साथियों जब हम समाज की सेवा के लिए अपना जीवन खपाते हैं तो सरकार बनाने का आउसर मिलने पर भी यह हमारी प्राक्वित्ता होता है इसलिए ही आजपूर भारत में भाजपा सरकारे आकांख्षा विकांस और प्रगति का परियाय बन रही है और यह भाजपा का ब्रांड अब गवनन्स है जहां भी भाजपा की सरकार है वहाँ गरीब कल्यार के लिए योजपा की सरकारे है वहाँ योजपा का लाब लाभारतियों तक पहुचाना सुनिस्चित हो जाता है जहां भी भाजपा की सरकारे वहाँ युवाश शक्ति को आगे बढ़ने के लिए नई अवसर बनते हैं जहां भी भाजपा की सरकारे हैं वहाँ योजपा की सरकारे हैं जहां भी भाजपा की सरकारे हैं वहाँ विकास और विरासत विकास और विरासत दोनों साथ साथ चलते हैं साथ क्यों मैं समगता हूँ अब समय आ गया है कि हमारी उनिवर्सिटी अकेडेमिशन्स और एक्सपर्ट्स भारत के पिछले 75 साल के अलग-अलग गवर्नेंस बॉर्डेल्स की कम्परेटिव स्टडी करें अनालिजिस करें देश और दुनिया के सामने रखें देश ने लंबे समय तक कॉंगरेस का एक गवर्नेंस बॉर्डेल देखा है देश ने कॉमिनस्टों क भी कुछ राज्यों में गवर्नेंस का मोडेल देखा है देश ने परिवारवदी एमिलर रन पर्टियों के काम करने का तरीका भी देखा है अलग-लग गटवंदनों की सरकारों का गवर्नेंस मोडेल भी देश देखा है और देश आज पुर्णत महुमत वाली भाजपा सरकारों का गवनेंस मोडल भी देख रहा है एक निस्षिट परामेटर्स के साथ जब इसकी अनालिसिस होगी तो गवनेंस के मोडल का महत्व समझ में आएगा देश के सामान ने मानवी को भी पता चलेगा कि गवनेंस के किस मोडल ने देश को क्या दिया उसके परणाम क्या निकले और उनके लिए क्या बहतर रास्ता है साथियों आज भारतिये जन्रता पार्टी के प्रतेख कारकरता को एक बात समझना बहुत आवश्चक है देशी समय जिस कालसं कालखं से गुजर रहा है वो तेज विकास के लिए बहुत एहम है यह अमर्द काल यह सिरफ शब्द समू नहीं है यह धरती की सच्चा है एक सो चालिस करोड देश वाचों की दिलों की दड़कन है आज हम सबसे हुआ देश है आत्म विश्वात से भड़े हुए देश है पूरे विश्वम है दुनिया के बड़े बड़े मंचों पर आज अगर किसी का डंका बज रहा है तो नाम है हिंदुस्तान वो नाम है भारत ऐसे में देश के भीतर बैठी और देश के बहार बैठी भारत विरोधी शक्तियों का एक जूट होना स्वाबाविक है ये शक्तियां किसी भी तरह भारत से विकास का एक कालखन छिन लेना चाहती है आज भारत का सामर्थ है अगर फिर भुलंदी की तरफ जा रहा है तो इसके पीछे हमारी एक मजबूत नीव है ये नीव हमारी समयधानी संस्थाओं की है हमारे constitutional institutions की है इसलिए आज भारत को रोकने के लिए हमारी इस नीव पर चोट की जा रही है समयधानी संस्थाओं पर प्रहार किया जा रहा है उन्हें बदनाम करने का भियान छड़ा जा रहा है उनकी credibility उनकी विश्व सिज़ा खत्म करने की साजीश की जा रही है जो लोग प्रश्टाचार में लिप्त है उन पर जब एजन्सियां कारवाई करती है तो एजन्सियों पर हमला किया जाता है जब कॉड कोई फैस्टा सुनाता है तो कॉड पर सवाल उठाये जाते है ना एक प्रानाली पर हमले होते है आप सब देख रहे हैं कुछ दलों ने मिलकर ब्रश्टाचारी बचाओ अभियान छेड़ा हुआ है आज ब्रश्टाचार में लिप्त जितने भी चेहरे हैं वो सब एक साथ एक मंच पर आ रहे हैं पूरा देश ये देख रहा है देश समझ रहा है साथ क्यों ब्रश्टाचार ने हमारे देश का बहुत नुक्षान किया है दिमक के तरह देश को खोखला किया है ब्रश्टाचार ने देश की जनता देख रही है कि पहले की सरकारों ने किस तरह ब्रस्टाचार के खिलाब कारवाई के नाम पर केवल खाना पुरी की थी लेकिन पिछले नव साल में भाजपा सरकार ने ब्रस्टाचार के खिलाब जो अभ्यान चलाया उसने आज ब्रस्टाचार और ब्रस्टाचारियों दोनों की जड़े हिला दिये यह इस बात का प्रमाण है कि जब भाजपा आती है तो ब्रस्टाचार भागता है मैं आपको कुछ आगड़े बदा चाहता वाड़ से प्रिवेंस अब मनी लॉडरि एक्ट याणि पी एम एले के तहट कॉंग्रेस की सरकार में यानि साल 2004 से 2014 के बीच पांच हजार करोड रुपिये के आसपास की संपतिक जब तक की गई थी पांच हजार करोड इसी एक्ट के तहट पिछले नव वर्षों में भाजपा सरकार ने एक लाख दसजार करोड रुपिये से ज़ादा की संपतिक जब तक ही है इस एक्ट के तहट पहले के मुकामले दो गुने से ज़ादा केस रेकोर्ड किये गए हैं और पंद्रा गुना ज़ादा लोगों को गिरपतार किया गया है हमारे हाँ कुछ लोगों ने कॉंग्रेश सांसन के दोरां बैंकों को जम करके लूटा बैंकों का करीब बाइस हजार करोड रुपिय का नुक्सान करके ये लोग विदेश भाग गए आज भाजपा सरकार ने इन लोगों की करीब करीब बीस हजार करोड रुपिय की संपती जब तक करवा दी प्रिवेंस अब करप्शन एक के तहट पिछले नव वर्सों में सीबी आई ने लगबग पांच हजार के इस दर्ज किये हैं बीजेपी सरकार में ब्रस्टा चार के आरोपों से गिरे हुए सेंकड़ों बड़े अधिकारियों को समिधान दिखाया सरकार के नियम दिखाये और उनको जबरन रिटायर किया गया है घर भेज दिया गया है और उनके खिलाब कारवाई चलक्त की गई है साथियों आजादी के साथ दसकों में पहली बार ब्रष्टाचार पर इस तरह की चोट हो रही है पुरे देश की जनता आज ब्रष्टाचारियों पर हो रही कारवाई शेखुस है आपकी यही जान करी है ना मैं जहां जाता हूँ लोग यही कहते है मोदी जी रुकना बद हर देश वासी समझता है ब्रष्टाचार रुकेगा तभी देश आगे बड़ेगा और जब अब जब हम इतना सारा करेंगे तो कुछ लोग तो नाराज होंगे ही होंगे वो अपना गुसा भी निकालेंगे लेकिन इनके जूठो आरोपों से न देश जुकेगा न ब्रष्टाचार के विरुत कारवाई थमने वाली साथियों आपको याद होगा कॉंग्रेस के नेता कभी कहां करते थे बड़े बड़े नेता कहते थे जनसंग को जड़ से उखाड कर फ्रैंड देंगे ये उनके बड़े बड़े नेता पोलते थे और आज की कॉंग्रेस कहती है कि मोदी तेरी कबर खुदेगी जनजंग को मिटाने की भाजपा को मिटाने की अनेक बार साजी से हुई और ये तो वो लोग हैं जिन्नोंने मुझे भी जलबे डालने के लिए क्या क्या जाल नहीं भी जाई लेकिन वो पूरी तरह नाकाम रहे और हम बचे हैं हम फले हैं फुले हैं तो जनता जनारदन के आशिरवाद से देश वाज़ों के प्यार से बड़े देश वाज़ों का पार फ्रेम यही तो हमारी पूंजी है यही हमें सावर्थन देता है यही हमें शक्ति देता है देश वाज़ों के आगे सिरवाद से हम आगे बड़े हैं बड़ रहे हैं और बड़ते ही रहेंगे हम यहां से आगे बढ़ेंगे वो भी देश वाज़ों के बिस्मात से बढ़ने वाले हैं साथियों भाज़पा यह वो पार्टी नहीं है जो अख़बारों से टीवी स्क्रीन की चमक से पैदा हुई हो यह भाज़पा बाज़पा ट्वीटर हैंडलों और यूटूब के चैनलों से पैदा नहीं हुई है यह भाज़पा अपने कारकरताओं के त्याग तपस्या से बनी हुई है भाज़पा जमीन पर्सकान करके आगे बड़ी है भाज़पा गाओं में खेट खली आनों में गरीबों के साथ कंदा से कंदा मिलाकर तप करके आगे बड़ी है मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं अरे मोधी जी, अब सप्ता मिल गई, दो दो बार पधान मंतरी बन गए, भीवी क्यों इतना दोड़ते रहते हो, क्यों भागते रहते हो, अरे कभी तो मौझ करो, आराम करो, लेकिन उन लोगों का पता नहीं है, बीजेपी कारिकरता की नियती, आराम करना, बैठना, मौझ कर करना, वो नहीं सब्चित, हाजबा के कार करता के लिए देश की आशाए, लोगों की आकांछाए, उनके सपने ही, उसकी ड्राइमिंग फोर्स होती है, इसी के लिए भागता कार करता है, दिन राद दोड़ता है, भागता है, काम करता है, तो रुपता नहीं है, ठकता नहीं ये जुकटा भी नहीं है लेकिन साथ यो हमें याद रखना है हमारी ये लड़ाई आसान नहीं है भाजपा को डगर डगर पर प्रस्टाचार से लड़ना है भाजपा को डगर डगर पर भाई भतिजावाद से लड़ना है भाजपा को डगर डगर पर संप्रदाइवाद से लड़ना है भाजपा को डगर डगर पर जातिवाद से लड़ना है बाजपा को डगर डगर पर भारत विरोधी विदेशी ताकतों और उनके इकोसिस्टिम से लड़ना है क्योंकि यही वो चुलोतिया है जिनोंने देश का बहुत बड़ा नुक्षान किया है बहुत समय तक नुक्षान किया है जाथियों बहुत सब्वाग्य से अनेकों के त्याग तपस्या से हमें आजहती के अमरिक कान में राष्ट की सेवा करने का राष्ट निर्मान करने का आउसर मिला है हम भारतियोंने मिलकर 2047 तक जब आजादी के 100 साल मनाएंगे तब तक विक्सित भारत का लक्ष रखा है आजादी के अमरित महुत सब्से लेकर आजादी के 100 वर्थ तक देश की इस यात्रा में प्रतेग भाजबा कायर करता को जीत तोड महनत करनी ही करनी है हमारे कार करता हो तो लंबी पारी के लिए तयार करना चाहिए बल को बनाने में जिस तरह अनेक पीडियां खप गई उसी तरह देश को आगे बढ़ाने के लिए हमें भी अपनी पीडियों को खपाना होगा साथियों मैं आपको फरवरी 2018 है इसी कार्यले में कही हुई अपनी एक बात को आज याद दिलाना चाहता हूँ 2018 में इसी भवन का लोकार्पर करते हुए मैंने कहा था कि ये कार्यले हमारी कर्मभूमी है लेकिन भारत की सीमा ही हमारे कार्यों की सीमा है हमें इस भवन से उर्जा लेकर समपूर्ण भारत की सीमा को ही अपना कार्यख्षेत्र बनाना है मुझे पिराव विश्वास है आप सब इसी तपस्या के साथ देश के सपनों को साकार करते रहेंगे जो सपना हमने पहले देखा था उसे हम आज पूरा होता देख रहे हैं जो सपना हम आज देख रहे हैं वो भविश्य में पूरा होकर रहेगा इसी विश्वास के साथ आज के इस मंगल अवसर पर और नवरात्री के पावन्त होरों के बीच मैं आप सब को देश वाजियों को अनेक अनेस को कामनाई देता हूँ बहुत पहुत धन्यवाद भारत माता की वन्दे मात्रम झाल झाल झाल